42 is here. अभिवादन स्वीकार कीजिए डॉक्टर सतीश पांडे का। स्वस्थ त्वचा पाने के लिए लोग सदियों से तरह तरह के उपाय करते आ रहे हैं। हिंदुस्तानी लोग अपने चेहरे को सुंदर बनाने के लिए सबसे ज्यादा भरोसा फेस क्रीम पर करते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि स्किन को ग्लो करने और एजिंग के लक्षणों को कम करने के लिए कोलेजन पाउडर बेहतरीन भूमिका निभाते हैं? अगर आपको भी चाहिए हेल्दी और ग्लोइंग स्किन तो आपको कोलेजन पाउडर का उपयोग करना चाहिए। हमारे शरीर को कोलेजन की बहुत ही कम मात्रा की आवश्यकता होती है, पर अगर आपके भोजन से आपको पर्याप्त मात्रा में कोलेजन नहीं मिल रहा है तो आपकी त्वचा पर इसका असर साफ-साफ नजर आएगा और इसे कम करने के लिए सबसे अच्छा उपाय है सप्लीमेंट का सेवन करना। एक अच्छा कोलेजन सप्लीमेंट खरीदना कितना कठिन कार्य है, इसी को सरल बनाएगा यह वीडियो, जिसमें आप जानेंगे बेस्ट कोलेजन पाउडर Brand's कौन से हैं ये, और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। कोलेजन के फायदों के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आप मेरा पिछला वीडियो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अध्ययन यह बताते हैं कि कोलेजन पाउडर का फायदा पाने के लिए आपको 10 ग्राम कोलेजन पाउडर का सेवन 5 महीने तक करना चाहिए। अब जब कोई भी प्रोडक्ट आपको कम से कम 5 महीने इस्तेमाल करना है तो उसमें किसी भी प्रकार के हानिकारक इंग्रेडिएंट या ऐसे इंग्रेडिएंट नहीं होने चाहिए जिनसे आपको कोई फायदा ही ना हो। भारतीय बाजार में मुख्यतः दो तरह के कोलेजन पाउडर ब्रांड उपलब्ध हैं। एक तो वे हैं जो नॉनवेज सोर्स यानी मछलियों से प्राप्त होते हैं और दूसरे वे हैं जो प्लांट बेस्ड कोलेजन पाउडर होते हैं। भारतीय बाजार में उपलब्ध दोनों सोर्स के 21 कोलेजन पाउडर ब्रांड की इंग्रेडिएंट लिस्ट एनालाइज करके मैंने आपके लिए चुना है सबसे बेहतरीन collagen powder brand. Ingredient list analysis करने के बाद इन सभी ब्रांड्स को मैंने खराब से अच्छे के क्रम में 3 कैटेगरी में बांटा है। अब आइए बात करते हैं कैटेगरी 3 की। इस कैटेगरी में मैंने 12 ब्रांड को शामिल किया है जो नॉनवेज सोर्स यानी मछलियों से प्राप्त होते हैं और इन्हें फिश कोलेजन पेप्टाइड कहा जाता है, क्योंकि हिंदुस्तानी लोग अभी भी गाय और सुअर के सोर्स से प्राप्त कोलेजन पाउडर शायद ही इस्तेमाल करना पसंद करें। और आइए अब बात करते हैं कैटेगरी 3 के पहले ब्रांड की, जो है HK Vitals Skin Radiance Collagen by HealthKart. इसके बाद नंबर 2 पर मैंने रखा है Nutrova Collagen Plus Antioxidants को। नंबर 3 पर है ट्रू बेसिक्स का कोलेजन पाउडर। नंबर 4 पर नाम आता है HealthyHey Collagen Gold Series और नंबर 5 पर मैंने रखा है ग्रेड 1 के nutritional collagen builder powder supplement को। इसके बाद अगला नाम है BoldSkin Collagen Supplement का। वहीं नंबर 7 पर है Ronkovita hydrolysed marine collagen powder.
नंबर एट पर नाम आता है in life hydrolyse collagen peptide powder supplement का। नंबर नाइन पर मैंने रखा है be better collagen marino hydrolyse marine collagen supplement को। वहीं नंबर टेन पर है MuscleBlaze Marine Collagen और नंबर इलेवन पर है doctor Morpen marine collagen skin protein और नंबर ट्वेल्व पर है INJA Pro Collagen Peptide Powder. इन सभी ब्रांड्स को मैं तीन कारणों से नहीं खरीदने की सलाह देता हूं। सबसे पहली बात है कि नॉन वेज सोर्स से जो कोलेजन पाउडर प्राप्त होते हैं वो मुख्यतः गाय, सुअर और समुद्री मछलियों से प्राप्त होते हैं। भारतीय कई कारणों से गाय और सुअर खाना पसंद नहीं करते। अब बचता है समुद्री मछलियों यानी मरीन कोलेजन ब्रांड, जो रेयरली बी एम ए ए यानी beta methyl amino L alanine के लिए टेस्ट होते हैं। बी एम ए ए कई सारे समुद्री जीवों में पाया जाता है और मछलियां उनमें से एक हैं। जो ब्रांड मछलियों की त्वचा से बन रहे हैं उनका बी एम ए ए फ्री का टेस्ट होना आवश्यक है, क्योंकि बी एम ए ए इतना घातक टॉक्सिन है जो neurological condition amyotrophic lateral sclerosis यानी ए एल एस के साथ लिंक किया जाता है। नियमों के अभाव में अभी भी कंपनियों के पास यह आज़ादी है कि वे आपको फायदे का चूरन चटाकर बीमार कर सकती हैं और आप इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकते। और दूसरा बड़ा कारण है कि रिसर्चेज बताती हैं कि मरीन कोलेजन अन्य स्रोतों यानी प्लांट सोर्स की तुलना में मेडिकली बेहतर नहीं होते और वास्तव में त्वचा के स्वास्थ्य और सुंदरता के लिए ये नुकसानदायक भी हो सकते हैं। और इसके बाद नंबर आता है तीसरे कारण का। इस कैटेगरी में शामिल सभी ब्रांड्स को बनाने के लिए कई तरह के acidity regulator, synthetic sweetener, colour, anti cracking agent, artificial flavour का उपयोग किया गया है। ये ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जिनसे आपको कोई फायदा नहीं होगा और कंपनी इसके लिए आपसे कोलेजन पाउडर का ही दाम चार्ज करती है। और इनमें से कई ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जिनका लंबे समय तक इस्तेमाल करना आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। तो ये तीन प्रमुख कारण थे जिनकी वजह से मैं कैटेगरी थ्री के ब्रांड्स ना खरीदने की सलाह देता हूं। और पर्सनली मैं इन ब्रांड्स को इसलिए भी नहीं खरीद सकता क्योंकि मैं वेजिटेरियन हूं। अब आइए बात करते हैं कैटेगरी टू के ब्रांड्स की। इस कैटेगरी में मैंने ऐसे ब्रांड्स को रखा है जिनका कोलेजन प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त हुआ है। इस कैटेगरी में नंबर वन पर नाम आता है Cureveda GLOW Collagen Builder. Company ने 20 ग्राम के इंग्रेडिएंट में 6 ग्राम इंग्रेडिएंट लिखा ही नहीं है, पर यह बताया है कि इसमें artificial फ्लेवर मिला है। और अब इसके बाद नाम आता है दूसरे ब्रांड का जो है Swisse vegan collagen builder with biotin and vitamin C. इसमें भी कंपनी ने नेचुरल फूड कलर मिला रखा है। इसके बाद नंबर तीन पर नाम आता है the healthy company plant based super collagen builder. Number four पर है Plix plant based collagen powder. Number five पर है onelife plant based collagen और नंबर सिक्स पर है नेचर आइसलैंड Collagen Booster का। ये ऐसे ब्रांड्स हैं जिनका कोलेजन प्लांट सोर्स से प्राप्त होता है, लेकिन इनको बनाने के लिए acidity regulators, anti cracking agent, maltodextrin, synthetic food colour और artificial स्वीटनर का उपयोग किया गया है। इसीलिए मैंने इन ब्रांड्स को कैटेगरी टू में रखकर इनको न खरीदने की सलाह देता हूं। और इस कैटेगरी का सातवां ब्रांड है the Dermaco 250 mg collagen tablets. Dermaco की इंग्रेडिएंट लिस्ट से यह पता नहीं चलता कि उसका कोलेजन एनिमल सोर्स से है या प्लांट सोर्स से, लेकिन इंग्रेडिएंट लिस्ट में यह साफ-साफ लिखा है कि इसमें मिली है सैकरीन और artificial कलर, इसीलिए ये ब्रांड है कैटेगरी टू का हिस्सा। और आइए अब बात करते हैं कैटेगरी वन के प्रोडक्ट की। अच्छे इंग्रेडिएंट वाले मुझे सिर्फ दो ब्रांड मिले और इन दोनों की इंग्रेडिएंट लिस्ट को एनालाइज करके मैंने इनमें से एक ही ब्रांड आपको खरीदने की सलाह देने वाला हूं। और नंबर टू पर मैंने रखा है Ojiva plant based collagen builder को। ओजीवा की इंग्रेडिएंट लिस्ट पढ़ने पर पहली बार में आपको इसमें कोई भी कमी नहीं मिलेगी, लेकिन जरा ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ओजीवा ने जो चीनी मिलाई है वो किस ऑर्गेनिक सोर्स से है यह डिस्क्लोज नहीं किया है। और इतना पैसा देने के बाद कम से कम ग्राहकों को यह तो पता होना ही चाहिए कि चीनी का सोर्स क्या है। इसीलिए इस प्रोडक्ट को मैं ना खरीदने की सलाह देता हूं। और जिस प्रोडक्ट को आपको खरीदना चाहिए वो है Neuherbs plant based skin collagen booster. Neuherb के स्किन Collagen Booster में मिला हाइलुरोनिक एसिड स्किन को हाइड्रेट करके प्राकृतिक मॉइस्चर प्रदान करता है, जिससे ड्राइनेस कम होती है। इसके नेचुरल ऑक्सीडेंट जो अकाई बेरी, कैनबेरी, गोजी बेरी और बीट रूट पाउडर के अलावा गुआवा पाउडर और बैम्बो शूट से प्राप्त होते हैं, वे कोलेजन प्रोडक्शन को बढ़ाते हैं, जिससे स्किन ज़्यादा इलास्टिक होने के साथ साथ ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से भी अच्छी तरह से त्वचा की रक्षा कर पाती है, जिससे अर्ली साइन ऑफ एजिंग के लक्षणों जैसे फाइन लाइंस और रिंकल्स भी कम होते हैं। पोमोग्रेनेट से प्राप्त ellagic acid, sea buckthorn extract, green tea extract और स्पाइरुलिना पाउडर के मिश्रण की एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टीज की वजह से स्किन सेल्स को फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान कम होते हैं। परिणाम स्वरूप कॉमन स्किन इशूज जैसे डल स्किन पर नेचुरल ग्लो आता है। इसमें मिले सुपर सीड्स मिक्स जैसे पंपकिन, सेसमे और किनोवा हेल्दी फैट्स और एमिनो एसिड के अच्छे स्रोत हैं जो त्वचा को जरूरी पोषण प्रदान करते हैं, जिससे स्किन सेल्स रिजुनुवेट होती हैं। इसके अलावा इसमें कोई भी हानिकारक इंग्रेडिएंट्स जैसे artificial फ्लेवर, कलर और प्रिजर्वेटिव के अलावा शुगर भी नहीं मिला है। इसीलिए मैंने आपको पिछले वीडियो में Neuherb skin collagen booster recommend किया था। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। और वीडियो के अंत में डिस्क्लेमर यह है कि यह वीडियो प्रायोजित नहीं है। इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने कंपनियों द्वारा दी गई इंग्रेडिएंट लिस्ट को एनालाइज किया है।
किसी भी ब्रांड की प्रतिष्ठा को बढ़ाना या घटाना मेरे उद्देश्यों में शामिल नहीं है और किसी भी व्यक्ति या संस्था अथवा किसी ब्रांड ने इस वीडियो को मुझे बनाने के लिए नहीं कहा है। साथ ही किसी ब्रांड की प्रतिष्ठा को धूमिल करने के उद्देश्य से मैंने यह वीडियो नहीं बनाया है। इस वीडियो का उद्देश्य सिर्फ आम ग्राहकों और सब्सक्राइबर्स को यह बताना है कि उन्हें अपने पैसे का सही मूल्य कौन से ब्रांड में मिलेगा। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका आनंद धन्यवाद।